Hello everybody, welcome back to my channel Niraj. बेटा आप मेरे से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ रहे हो, ma'am RUC code कहाँ मिलेगा, RUC code कहाँ मिलेगा। एक एक कमेंट नहीं, बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं मेरे पास में कि मैम सब कुछ है हमारे पास में, लेकिन RUC code हम भूल गए हैं, तो कहाँ पे मिलेगा, प्लीज़ हमें बता दीजिए। और आप मेरे से बोल रहे हैं कि मैम हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर पासवर्ड भी हम भूल गए हैं, वो भी हमें बता दीजिए। बार बार क्वेश्चन कर रहे हो। ऑलरेडी मैंने एक वीडियो डाल दी है आपके लिए, अगर आपने नहीं देखी है तो वो मैं आपको आई बटन में दे दूँगी, उसको देख लेना कि आपको रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड आपको कहाँ मिलेगा, ठीक है। और बाकी आपको इस वीडियो में बता दे रही हूँ मैं, वो वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, इसी वीडियो में देख लेना आप, ठीक है। चलो, तो हम सबसे पहले बात कर रहे हैं कि आपका जो RUC code है, RUC code है वो कहाँ मिलेगा आपको। RUC की फुल फॉर्म आपको सभी को पता है, रजिस्ट्रेशन यूनिक कोड होता है, ये सभी का अलग अलग होता है, जो भी बच्चे होते हैं जिन्होंने फॉर्म फिल किया है, पैरामेडिकल का हो चाहे आपका नर्सिंग का हो, तो सभी के पास में RUC code अलग अलग होता है, ठीक है। अब ये मिलेगा कहाँ पे, मैं आपको बता देती हूँ। देखो, जब आपने फॉर्म फिल किया होगा जिस टाइम पे, तो <clears throat> वहाँ पे जनरेशन जनरेट हुआ होगा आपका RUC code. उसके लिए एक नोटिफिकेशन जाती है आपकी ईमेल पे कि आप अभी RUC code को जनरेट कर सकते हो, स्टार्ट हो चुका है generation of RUC code, ठीक है। तो वहाँ पे आपको ये ईमेल मिलता है आपको, फिर आप जनरेट करने जाते हो RUC code. अब आपको मैं बताऊँ कि आपको ये मिलेगा कहाँ पे, तो जब आप फॉर्म फिल करने जाते हो, कंप्लीट हो जाती है सारी प्रोसेस फॉर्म की, तो आपको दो स्लिप देते हैं, मतलब दो फॉर्म देते हैं वो भरे हुए ऑलरेडी, मतलब कि आपके पास में प्रूफ होना चाहिए कि आपने फॉर्म फिल किया था या नहीं किया था, ठीक है। तो इसमें सारी आपकी डिटेल्स होती हैं, आपकी सारी डिटेल्स होंगी उस फॉर्म में। आ, सबसे ऊपर ही आपको मिल जाएगा। देखो यहाँ पे आपको फ़ोटो मिलेगा अपना, यहाँ पे क्या मिलेगा आपको, इधर आपको फ़ोटो मिल जाएगा उस फॉर्म पे अपना खुद का। और यहाँ पे आपको देखो क्या मिलेगा, ऊपर ही आपका यहाँ पे पेमेंट आईडी होगी, यहाँ पे आपका RUC code होगा, और यहाँ पे भी कुछ आपका रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह होता है। तो ऊपर ही आपका लिखा हुआ है। और फॉर्म का आपको पता ही है किसका फॉर्म फिल किया है, तो AIIMS all India institute of, तो उसका फॉर्म फिल किया है, तो ऊपर ही आपको RUC code मिल जाएगा, इधर मिलेगा। देखो RUC code आपका इधर साइड मिलेगा, इधर साइड, इधर साइड मिल जाएगा। तो रजिस्ट्रेशन यूनिक कोड लिखा हुआ होगा, उसी के आगे आपके पाँच छः डिजिट का RUC code होगा। तो प्लीज़ आप जाके चेक कर लें। और अगर आपको फिर भी नहीं हो रहा है कोई भी प्रॉब्लम, तो मैं आपको ना एज इट इज़ जो पिक्चर होती है वो दिखा दूँगी कि आपको कहाँ पे मिलेगा। दो पेपर मिले होंगे आपको, एक तो पेमेंट वाला मिला होगा कि आपने पेमेंट किया या नहीं किया है, तो दो पेपर निकालता है साइबर कैफ़े वाला। और फर्स्ट वो होता है, फर्स्ट पेपर वो है, फॉर्म वो है जिसमें आपकी सारी डिटेल्स होती हैं, आपका नाम हो गया इधर, आपका जो भी आपका कैटेगरी है वो हो गई इधर, और आपकी जो भी नंबर है आपका कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी आपकी, और नीचे आपके जितने भी मार्क्स होते हैं ट्वेल्थ, टेंथ, ट्वेल्थ के, तो वो नीचे होते हैं आपके, याद रखना आप, ठीक है। और बाकी आपके फिर नीचे सिग्नेचर होते हैं, यहाँ पे सिग्नेचर होते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आपका थंब इम्प्रेशन होता है इधर।
इधर आपका थंब इंप्रेशन होता है। तो ऐसा कुछ आपको एक पेपर मिला होगा जब आपने फॉर्म फिल किया होगा उस टाइम पे, तो अपनी जो भी पेपर आप जहाँ पर रखते हो डॉक्यूमेंट उसमें जाके चेक करो। दो पेपर मिले होंगे, एक पेमेंट का मिला होगा और एक पूरी फॉर्म फिलिंग का मिला होगा कि आपने फॉर्म फिल कर दिया है और अप्रूव हो गया है आपका फॉर्म, तब निकलता है वो, प्रिंट निकालते हैं उसका कंफर्म करने के लिए कि आपने फॉर्म फिल किया है या नहीं किया है। तो ये आप चेक कर लें जाके, आपको RUC CODE आपका मिल जाएगा। बहुत सारे बच्चे क्वेरी डाल रहे थे मेरे पास में, और जिन लोगों का दूर गया है बेटा तो आप उन्हें ईमेल करो। जैसे आप किसी स्टेट से हो और कहीं और दे दिया है, एक बच्चा था उसका बोल रहे थे वो कि मैम मैं हिमाचल से हूँ लेकिन मैंने डाला था अपना हरियाणा, चंडीगढ़ जो भी है चंडीगढ़ डाला था अपना जो सेंटर है वो, और गया है वो दिल्ली, तो मैं कैसे अप डाउन करूँ। तो ज़्यादा दूर गया है बेटा तो आप ना ईमेल करो उन्हें, शायद वो ऐसा करें कि सिटी की चॉइसेस को चेंज कर दें और बच्चे को प्रेफरेंस दे दें, ठीक है। तो आप ईमेल करो उन्हें, मैं भी ईमेल कर रही हूँ कि बच्चों की ये प्रॉब्लम को सॉल्व करें वो, क्योंकि बहुत ज़्यादा दूर हो जा रहा है, कोई बम्बई से है तो कोई इधर नॉर्थ इंडिया आ रहा है देने के लिए पेपर, ऐसा नहीं हो सकता ना, बहुत दूर हो जाएगा उनके लिए। तो आप ईमेल करें उन्हें सभी को, आपको ईमेल करना है उनकी साइट पे जाके कि सर ऐसे ऐसे प्रॉब्लम आ रही है, हम बहुत दूर हमारा सेंटर बढ़ रहा है और हम हम लोग बहुत दूर से स्टेट से, अलग स्टेट से और अलग स्टेट में जाके हमारा फॉर्म मतलब सेंटर पड़ रहा है, तो हम कैसे जाएंगे। ऐसे आप ईमेल करो, डेफिनेटली वो कोई ना कोई एक्शन करेंगे। आपके पास में अभी तो चार पाँच दिन हैं, ठीक है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी जो आप कंटिन्यूसली मेरे से पूछ जा रहे थे। और रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर और पासवर्ड आपको कहाँ मिलेगा, आपका ईमेल है जो, अपनी ईमेल जो आपने डाला था जब फॉर्म फिल किया था तब, तो उसी ईमेल को चेक करिए और उसमें सर्च करिए पी डबल ए आर, मिल जाएगा।